राइट now देख रहे हैं मुझे, और जोबर्ग टेस्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग फेज पर पहुंच चुका है। अभी अभी टीम इंडिया की जो दूसरी पारी है वो सिमट गई है और साउथ अफ्रीका को दूसरा टेस्ट मैच जीतने के लिए ज़रूरत है दो रन की। और इस इनिंग में क्या-क्या हुआ वो जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ। कल हिंदुस्तान इवनिंग में जब बल्लेबाजी करने आया था स्कोर था चवालीस पर दो। मयंक अग्रवाल जल्दी आउट हो गए, केएल राहुल आउट हो गए और उसके बाद बैटिंग करने आए पुजारा और रहाणे। और बहुत प्रेशर था दोनों प्लेयर पर, लगातार फै-, फैंस ट्रोल कर रहे थे, मीडिया का प्रेशर कि क्या टीम में उन्हें जगह बने रहना चाहिए। लेकिन कल जो कमाल की पारी खेली दोनों बल्लेबाजों ने, दोनों ने अर्धशतक लगाए और आज भी अपना काम कंटिन्यू करा। कल शाम को एग्रेसिव बल्लेबाजी करी और आज भी उसे कंटिन्यू करा। बड़ी लंबी पारी में तब्दील नहीं हो पाया, लेकिन उसके बावजूद जो कंट्रीब्यूशन है आप सुनिए। पुजारा तिरपन रन छियासी बॉलें दस चौके और रहाणे अंठावन रन अठहत्तर बॉलें आठ चौके और एक छक्के के साथ कमाल की यहां पर पार्टनरशिप हुई। चवालीस पर दो थे और फिर सीधे आप देखिए जो तीसरा विकेट गिरा रहाणे के रूप में एक सौ पचपन रनों पर। तो इस पार्टनरशिप ने इंडिया की जो सेकंड पारी का जो पूरा कोर था वो बनाया, उसकी वजह से ही हिंदुस्तान अपनी दूसरी पारी में दो सौ छियासठ रन बना पाया। इन दोनों के अलावा सभी बैट्समैन ने टू बी ऑनेस्ट डिसअपॉइंट किया और सब यहाँ पर अपने टेम्परमेंट का जो हमेशा क्वेश्चन मार्क में रहता है उसका परिचय दिया। कल ऑब्वियसली वैन डर डुसेन का अगर आपको डिसमिसल याद हो तो वो थोड़ा कंट्रोवर्शियल था, ऐसा लग रहा था कि बॉल Rishabh Pant के आगे गिरी है, लेकिन एम्पायर ने उन्हें आउट करार दिया और Rishabh Pant ने भी कुछ बोला नहीं। आज जब बल्लेबाजी करने Rishabh Pant आए तो जो वैन डर डुसेन थे जिनको गलत आउट दिया था, तो उन्होंने उनको छेड़ना चालू किया, Rishabh Pant को थोड़ी स्लेजिंग करी कि आपने गलत किया। तो Rishabh Pant ने भी स्टेटमेंट दिया कि अगर आपको कुछ मालूम ना हो, आधा ज्ञान हो, तो प्लीज अपना आप मुंह शांत रखिए। यहां तक तो ठीक था, चलता है, बैंटर होता है फील्ड में, लेकिन उसके बाद तीन बॉल के बाद जो हुआ, जिस तरह का शॉट उन्होंने खेला, जैसे वो आउट हुए, ऐसा लप्पा शॉट आप क्रिकेट पार्क्स में देखते हैं, कॉस्को बॉल क्रिकेट में भी ऐसे शॉट शायद ना खेले जाते हों। आप हिंदुस्तान के विकेट कीपर हैं तो बहुत ट्रोल किया जा रहा है। और सुनील गावस्कर का भी स्टेटमेंट अभी देखिए, उन्होंने ऑन एयर उन्होंने बोला कि अगर आप इस शॉट को जस्टिफाई करें कि आपका नेशनल गेम है तो ये रिडिकुलस है, ये बेसलेस है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोला जाना चाहिए। Rishabh Pant आउट हुए ऑब्वियसली, उसके बाद अश्विन और ठाकुर ने थोड़ा सा कंट्रीब्यूट किया, सोलह बनाए अश्विन ने, ठाकुर ने बनाए अट्ठाईस रन, पांच चौके एक छक्के, सात विकेट लिए थे पहली पारी में। उसके बाद आकर जबरदस्त यहाँ बल्लेबाजी भी करी, अच्छा कंट्रीब्यूशन, और एंड में बुमराह और सिराज ऑब्वियसली, लेकिन आपको तारीफ करनी पड़ेगी hanuma vihari की। hanuma vihari जो कि टीम से ऑब्वियसली इंजरी के बाद वापसी कर रहे थे टीम और एक सीरीज में खिलाया नहीं था न्यूजीलैंड के अगेंस्ट, वापसी करे टीम में चालीस रन इंपॉर्टेंट not out, अपनी अच्छी टेक्निक का यहाँ परिचय दिया, चौरासी बॉलें खेली, छह चौके लगाए और क्रूशियल कंट्रीब्यूशन किया चालीस रनों का। तो रहाणे, vihari एंड पुजारा, इनके कंट्रीब्यूशन की वजह से दो सौ छियासठ रन बना पाई इंडिया और दो सौ उनतालीस रन जीतने के लिए चाहिए। विकेट अप एंड डाउन है, टफ है, ढाई सौ रन एक्सपेक्ट कर रहे थे, मिनिमम ढाई सौ होते तो और शायद इंडिया और अपना कंफर्टेबल महसूस करता। ग्यारह रन पीछे रह गए, लेकिन ये मैच जबरदस्त पोजीशन में पहुंच चुका है। अब यहां से कोई भी मैच जीत सकता है।
लेकिन सभी हिंदुस्तानी क्या प्रे कर रहे हैं, आप और मैं क्या प्रे कर रहे हैं कि हिंदुस्तान पहली बार साउथ अफ्रीका में हिस्ट्री रचे और पहली बार अपनी सीरीज जीते। क्या ऐसा होगा? देखते रहिए Insidesport और लगातार हमें फॉलो करते रहिए यूट्यूब पर और Instagram पर भी।